नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
मंगलवार 26 मार्च 2024, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1946, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास रमजान 15, अयन उत्तरायण, ऋतु बसंत, मास चैत्र, पक्ष कृष्ण।
बताते हैं आपको आज कौन सी तिथि है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि प्रतिपदा नंदा संज्ञक तिथि दोपहर बाद दो बजकर पच्चीस मिनट तक, तदंतर द्वितीय भद्रा संज्ञक तिथि है। कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा में यदि समय आदि शुद्ध हो तो विवाह आदि मांगलिक कार्य, यात्रा, प्रतिष्ठा, वास्तुकर्म और मुंडनादि के कार्य शुभ और सिद्ध होते हैं, पर अभी मांगलिक कार्यों के लिए समय शुद्ध नहीं है।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र हस्त, क्षिप्र और त्रिंग मुख संज्ञक नक्षत्र दोपहर बाद एक बजकर तैंतीस मिनट तक, तदंतर चित्रा, मृदु और त्रिंग मुख संज्ञक नक्षत्र है। हस्त नक्षत्र में यात्रा, विद्या, विवाह आदि मांगलिक कार्य, अलंकार, वस्त्र, औषध, गृहारंभ और प्रतिष्ठादिक कार्य और चित्रा नक्षत्र में शांति, पुष्टता और कारीगरी आदि विषयक कार्य प्रशस्त हैं।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन-कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है ये भी आपको बताते हैं।
योग ध्रुव नामक नैसर्गिक शुभ योग रात्रि दस बजकर सत्रह मिनट तक, तदुपरांत व्याघात नामक नैसर्गिक अशुभ योग है। व्याघात योग की प्रथम नौ घटी शुभ कार्यों में त्याज्य है। विशिष्ट योग कुमार योग नामक शुभ योग दोपहर बाद एक बजकर तैंतीस मिनट तक, राजयोग नामक शुभ योग दिन के दो बजकर छप्पन मिनट से, द्विपुष्कर नामक शुभाशुभ योग दोपहर बाद दो बजकर छप्पन मिनट से अगले दिन सूर्योदय तक। करण कौलव और नामकरण दोपहर बाद दो बजकर छप्पन मिनट से, तदुपरांत तैतिल और गरादिकरण क्रमशः है।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रत उत्सव आज से बसंत उत्सव प्रारंभ, मेला बादशाह फूलडोल ब्यावर में अजमेर में, राजस्थान होला मेला श्री आनंदपुर साहिब पंजाब में है।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा कन्या राशि में दोपहर बाद दो बजकर सत्तावन मिनट तक, तदंतर तुला राशि में होगा। दिशाशूल मंगलवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज दक्षिण दिशा की यात्रा लाभदायक और शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से अपराह्न तीन बजे से शाम साढ़े चार बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्य आरंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त, उपयुक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र और योग अनुसार आज प्रसूति स्नान आठवां पुंसवन और सीमंत कर्म के हस्त नक्षत्र में, शल्य चिकित्सा के हस्त और चित्रा नक्षत्र में शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौगड़िए आज प्रातः साढ़े नौ से दोपहर दो बजकर चार मिनट तक क्रमशः चर, लाभ और अमृत और अपराह्न तीन बजकर पैंतीस मिनट से शाम पाँच बजकर छह मिनट तक शुभ के श्रेष्ठ चौगड़िए हैं। एवं दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अति उत्तम है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम ण, ठ, पे, पो, र आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। रात्रि दो बजकर सत्तावन मिनट तक जन्मे जातकों की जन्म राशि कन्या और इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि तुला है। कन्या राशि के स्वामी बुध, तुला राशि के स्वामी शुक्र हैं। इनका जन्म रजत पाद से है। सामान्य रूप से जातक भाग्यशाली, बुद्धिमान पर शीघ्र क्रोधित होने वाले, वाचाल, अशुभ, कर्मी, पाप योगों के प्रभाव से क्रूर और कुछ हिंसक प्रवृत्ति के होते हैं। इनका भाग्य उदय 30 से 32 वर्ष की आयु तक होता है। कन्या राशि के जातकों को आय कम और व्यय अधिक ऐसी तंग स्थितियों का सामना करना पड़ेगा। अभी बुध अष्टमस्थ है जो हानिकारक है।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।